नमस्कार दोस्तों, तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Zalim lotion के बारे में। Zalim lotion इसे कैसे यूज करते हैं और ये किस प्रकार के इन्फेक्शन में सबसे ज़्यादा कारगर है और इसके कैसे इस्तेमाल करना चाहिए और इसके इस्तेमाल से कितने प्रकार के साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं और कौन-कौन से स्किन को ये इफ़ेक्ट करता है और किस तरह से इफ़ेक्ट करता है, ये सारा जानकारी आज के इस वीडियो में मैं देने वाला हूँ। और साथ में ये Zalim lotion है वो कौन-कौन से कॉन्स्टिट्यूएंट से मिलाकर बनाया गया है ये भी आज के इस वीडियो में हम समझेंगे। सबसे पहले समझेंगे कि ये कौन-कौन से कंपोनेंट से मिला के बना है, इनको मिला के बनाया जाता है। तो जैसा कि आप वीडियो में देखें, इसमें हमें देखने को मिलता है एसिड सैलिसिलिक एसिड। ये सैलिसिलिक एसिड इसमें 10 ग्राम देखने को मिलता है। साथ में इसमें टिंक्चर आयोडीन देखने को मिलता है और उसके साथ फिनॉल और फिर क्रिस्टल वायलेट देखने को मिलता है 0.1 ग्राम। अब बात करते हैं कि ये सैलिसिलिक एसिड का काम क्या होता है और ये किस तरह से फंगल इन्फेक्शन, दाग, खास खुजली को ख़त्म करने में कारगर है। और हाँ दोस्तों, ये आप लोगों का सवाल जो इतने सारे आप लोग मैसेज करते हो, ये सब के वन बाय वन हम जवाब इस सारे वीडियो में आपको देने वाले हैं। सबसे पहले समझते हैं कि जो सैलिसिलिक एसिड है ये क्या करता है कि जैसे ही जो स्किन ड्राई हो जाता है, जहाँ हमें दाग खास खुजली होता है तो वहाँ पे हम खुजली करते हैं तो वहाँ पे जो स्किन होती है वो वो ड्राई हो जाती है। अब स्किन ड्राई हो जाती है तो उसमें से कुछ फ्लेक्स निकलने लगते हैं, तो उस फ्लेक्स को ठीक करता है, स्मूथ करता है कौन? Salicylic acid. साथ में इसमें टिंक्चर आयोडीन और जो फिनॉल है ये क्या करता है, उसे हील करने में मदद करता है। तो इस तरह से Zalim lotion काम करता है किसी भी प्रकार का फंगल इन्फेक्शन में। हाँ, इस वीडियो का मेन मकसद ये बताना नहीं था, मेन मकसद है कि जो भी इस Zalim lotion का इस्तेमाल करते हैं उन्हें काफ़ी जलन का सामना करना पड़ता है। हाँ फ्रेंड्स, काफ़ी जलन होती है इसे लगाने से और इतनी जलन होती है कि इसे आप बच्चों को फंगल इन्फेक्शन में यूज़ ना करें। इसे लगाने से बहुत जलन तो होता ही है, लेकिन इसका रिजल्ट 10 मिनट में ही आपको देखने को मिलता है। और जिस पार्ट में आप इसे लगाते हैं ना, वहाँ पे डार्कनिंग स्किन हो जाती है। तो आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप उसे अपने ब्यूटी एरिया में नहीं लगा, नहीं लगाएं। ब्यूटी एरिया का मतलब अपने चेहरे पे नहीं लगाएं, फिंगर में नहीं लगाएं, नेक एरिया पे नहीं लगाएं। आप इसे उस एरिया में लगा सकते हैं जिस एरिया को आपको कवर करना है कपड़ों से, वहाँ पे इस्तेमाल इसका आप कर सकते हैं। इसके ब्रांड का बात करते हैं तो इसका कोई ब्रांड नहीं है। आजकल तो बहुत सारी कंपनी है, लोकल कंपनी बहुत सारी है जो Zalim lotion को बनाती है और इसका इस्तेमाल आजकल के लोग काफ़ी ज़्यादा करते हैं, क्योंकि वो सारे दाग खाज खुजली जो दवाइयों से नहीं ख़त्म होती, जो मलहम से नहीं ख़त्म होता, वो Zalim lotion से ख़त्म हो जाता है। लेकिन एक चीज़ दे के जाता है वो होता है डार्कनिंग स्किन। जिस एरिया में हम इसका इस्तेमाल करते हैं वहाँ पे डार्कनिंग स्किन हो जाती है। बात करते हैं इसे कैसे इस्तेमाल करना है, तो आप सबसे पहले जिस एरिया पे दाग खास खुजली उसे गर्म पानी से धो लें।
गर्म पानी से धोने के बाद उसे कटन कपड़े से वहाँ पे पोंछ लें, फिर एक कटन लें, कटन में Zalim lotion को थोड़ा सा मात्रा में लगाएं और फिर उस एरिया पे धीरे धीरे से रब करें। जलन काफ़ी ज़्यादा होता है, इसीलिए लो अमाउंट में लगाएं और उसके बाद 10 मिनट में आपका वो जो एरिया होता है वहाँ पे इन्फेक्शन ख़त्म हो जाता है और आपका दाग खास खुजली ख़त्म हो जाता है। बात करते हैं साइड इफ़ेक्ट का। काफ़ी लोग का मानना होता है कि बहुत जलन हो रहा है, इसका मतलब साइड इफ़ेक्ट हो रहा है, तो नहीं फ्रेंड्स, वो साइड इफ़ेक्ट नहीं है, वो इसका मैकेनिज्म है, ये ऐसे ही काम करता है। साइड इफ़ेक्ट जैसे इसके लगाने से आपको चक्कर आ रहा है, हेडेक हो रहा है, वोमिटिंग हो रहा है, it's means कि आपको इससे साइड इफ़ेक्ट हो रहा है, तो आप डॉक्टर से संपर्क करें। ये सारी जानकारी थी Zalim lotion के बारे में। और किसी मेडिसिन के बारे में आप जानना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में अपना सजेशन दें और फिर मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नई मेडिसिन के।